बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Zofya vlogs. आज की अपनी इस प्यारी सी वीडियो का आगाज़ करते हैं जी प्यारी सी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें, अल्लाह ताला आप सबके खानों में बरकत दें और जो लोग बीमार हैं अल्लाह ताला उनको सेहत कामला नसीब करें, आमीन। तो आज की हम अपनी इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे दो रेसिपीज़, एक तो जी आलू की टिक्कियाँ हैं और दूसरे हैं जी ब्रेड के नगट्स। तो ये दोनों रेसिपीज़ किस तरीके से तैयार किए जाते हैं चले चल के देखते हैं कि इनके लिए हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। यहाँ पर हमारे पास आलू है मैश किए हुए, इधर हमारे पास है बेसन भुना हुआ, साथ में हमारे पास हैं जी ब्रेड क्रम्स, इधर हमारे पास है ज़ीरा साबुत, इधर हमारे पास सुरख मिर्च है, धनिया पाउडर है, ज़ीरा पाउडर है, साथ में हमारे पास नमक है, मेथी का पाउडर है और यहाँ पर हमारे पास है गरम मसाला और इधर हमारे पास है जी वन लेमन और यहाँ पर हमारे पास है धनिया, सब्ज़ मिर्च जिनको हमने चॉप कर लिया और यहाँ पर हमारे पास है ब्रेड, ब्रेड के फोर पीसेस हैं, साथ में हमारे पास बेसन है, इसका हमने पेस्ट रेडी करना है। ब्रेड को आपने फोर इक्वल हिस्सों में डिवाइड कर लेना है। अगर आप चाहते हैं तो फोर इक्वल हिस्सों में डिवाइड कर लें, अगर आप नहीं आ, मतलब इतने छोटे छोटे आपने नगट्स नहीं बनाने तो आप इनको आ, दो हिस्सों में डिवाइड कर लें, आपकी अपनी मर्ज़ी है, अकॉर्डिंग टू your choice. In bread के पीसेस को हमने एक साइड पर रख देना है। अब हम यहाँ पर आलू की जो हमने टिक्कियाँ बनानी है उसका हम मिक्सचर रेडी कर लेंगे। तो सबसे पहले हमने इसके अंदर डाल दिया धनिया, ज़ीरा पाउडर गया, धनिया पाउडर गया, सब्ज़ मिर्च गई, सुरख मिर्च गई, उसके बाद इसके अंदर गरम मसाला गया, मेथी का पाउडर गया और फिर इसके अंदर गया नमक हस्ब ज़ायका और इसको इसके अंदर फिर हमने इसके अंदर डाल दिया जी ज़ीरा साबुत और उसके बाद जी आ गया लेमन जूस। और अब आपने इसको अच्छी तरह से कर लेना है मिक्स, हाथों की मदद से या फिर चम्मच की मदद से, जिस तरह आपको इजी लगे। अच्छा जी, अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे ब्रेड क्रम्स और ब्रेड क्रम्स के साथ हम इसके अंदर ऐड करेंगे बेसन भुना हुआ। ब्रेड क्रम्स और ब्रेड क्रम्स इसको बाइंडिंग देंगे, हम अंडा ऐड नहीं कर रहे, आप अंडा ऐड कर सकते हैं। और जो बेसन है वो इसके अंदर जो नमी होगी उसको जज्ब कर लेगा बेसन, तो आप इसकी जगह पे कॉर्नफ्लावर भी ऐड कर सकते हैं या फिर मैदा ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास बेसन अवेलेबल नहीं है तो। इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब आपने इसको रख देना है एक साइड पे और इसकी हमने अब बना लेनी है टिक्कियाँ। आलू की बड़ी मज़ेदार सी बन जाएंगी। अगर आप चाहें तो गोल गोल बना सकते हैं टिक्कियाँ, या फिर अगर आप चाहें तो जो जो भी आपको शेप अच्छी लगे वो आप कर सक उसको बना सकते हैं, स्क्वायर में, रेक्टेंगुलर में या फिर सर्कल, जैसे आपको इजी लगे। और वैसे भी अब इंशाअल्लाह ताला सुबह पहला रोज़ा होगा तो आप इस रेसिपी को अपने अफ्तार टाइम में ज़रूर जो है इसको तैयार कीजिएगा, ट्राई कीजिएगा और फिर बताइएगा कि कैसी बनी। सहरी के टाइम पे बता दीजिएगा या फिर जब आप मेरी वीडियो देख रहे हो तब बता दीजिएगा। तो यहाँ पर जी हमारी सारी आलू की टिक्कियाँ जो हैं वो रेडी हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं बहुत ज़बरदस्त लग रही हैं। अब हम यहाँ पर बना रहे हैं पेस्ट बेसन का। इस बेसन में हमने ऐड कर लिया था नमक।
सुरख सुरख मिर्च नहीं ऐड की थी, काली मिर्च ऐड की थी। और इसको अब आपने इसका पेस्ट बना देना है। अभी मैं इसकी आपको कंसिस्टेंसी भी बताऊंगी कि किस तरह की होनी चाहिए। इसकी रनिंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए ताकि ज़्यादा जो है उसके ऊपर चिमटा हुआ नज़र ना आए। ओके जी, तो यहाँ पर हमारा पेस्ट रेडी है और आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो अब हम वन बाय वन टिक्कियों को बेसन के इस पेस्ट में डिप करेंगे और फिर हम इनको कर लेंगे फ्राई। ऑयल पहले से गर्म है, मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इनको फ्राई करेंगे क्योंकि अंदर का हमारा सारा मटेरियल एज़ यूजुअल पका हुआ है, कुक है, बॉइल्ड है। तो बस सिर्फ ऊपर ऊपर से हमने इसकी जो कवरिंग है बेसन की उसको हमने लाइट ब्राउन सा कलर देना है बस। ओके जी, ये हमारी सारी आलू की टिक्कियाँ आ गई। अब आफ्टर फाइव मिनट्स आपने इस इनकी जो साइड्स हैं उनको कर लेना है टर्न। वन बाय वन सबको आप टर्न कर लें। और आपने फ्लेम जो है यहाँ पर मीडियम टू लो रखना है, ज़्यादा हाई फ्लेम मत कीजिएगा, नहीं तो ऐसा ना हो कि जो आपकी ऊपर वाली कवरिंग है वो सारी बहुत ज़्यादा ही डार्क ब्राउन सी हो जाए तो वो फिर खाने में ज़रा भी मज़ा नहीं आएगा। और अगर आप चाहें तो आप इन टिक्कियों को ब्रेड में रख के भी खा सकते हैं, तो वो आपकी अपनी मर्ज़ी है, या फ्रूट चाट के साथ इनको खा सकते हैं, वो भी आपकी अपनी मर्ज़ी है इफ़्तार में। ओके जी, जब तक हमारी ये जो टिक्कियाँ हैं ये फ्राई हो रही हैं तो तब तक हम रेडी कर लेते हैं अपना दूसरा मटेरियल जो हमने बनाने हैं ब्रेड के नगट्स। तो उसके लिए हमने डाल लिया जी बेसन में सुरख मिर्च को और इसके अंदर हमने हस्ब ज़ायका नमक भी ऐड करना है अभी। और यहाँ पर जी कर दिया ऐड इसके अंदर धनिया, और धनिया ऐड करने के बाद यहाँ पर हमारी जो टिक्कियाँ हैं वो माशाल्लाह से रेडी हो चुकी हैं। कवरिंग बहुत ज़्यादा क्रिस्पी सी बन चुकी है, इनको हम निकाल लेंगे। और अब यहाँ पर एक ब्रेड का पीस हम इसके अंदर डिप करेंगे बेसन में। बेसन का जो हमने मटेरियल बनाया, पेस्ट बनाया, उसके बाद फिर जाएगा ब्रेड क्रम्स इसके ऊपर लगेंगे। मतलब कितनी प्यारी बात है ना कि ब्रेड के ऊपर ब्रेड के अपने क्रम्स ही लग रहे हैं। और फिर हम इनको ऑयल के अंदर डाल देंगे और यहाँ पर जी ये हो रही हैं फ्राई। और ये आपने इनको मीडियम फ्लेम पे आपने इनको फ्राई करना है। ओके जी, वन बाय वन इनको रख देंगे। और यहाँ पर हमारी टिक्कियाँ आलू की और ब्रेड के नगेट्स बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। वीडियो अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिएगा, अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा, हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा इस रमज़ान। Thank you so much for watching and अल्लाह हाफिज़। और आपको रमज़ान का चांद बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह करे आपका ये महीना बहुत अच्छा गुजरे। Thank you so much.